हे गाइस सबसे पहले मैं इश्वर को धन्यवाद करता हूँ और आप सबका भी बहुत बहुत धन्यवाद तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपको Advanced MCQs on Tenses explain करने जा रहा हूँ क्योंकि आज कल इंगलिश के हर एक एक्जाम में MCQs के कोशन पूछे जाते हैं तो आज मैं आपको Advanced MCQs on Tenses explain करने जा रहा हूँ ओके गाइस तो समय को बरवाद किये विना वीडियो को मैं स्टार्ट करता हूँ तो सबसे पहले analyze करेंगे question number first को question number first को देखते हैं guys he he blank he blank not worry about it he blank not worry about it तो जो ये blank दिया है guys उसको हमें fill करना है जो blank दिया है खालिस्तान दिया है उसको fill करना है वो चार option है ABCD तो मैं आपको बताता हूँ he blank not worry about it तो इसका means क्या है उससे जरुवत नहीं है उससे जरुवत नहीं है इस बारे में चिंता करने की इस sentence का means यह है उससे इस बारे में चिंता करने की जरुवत नहीं है ठीक है और जो ये tense है न guys present indefinite का है ये tense किसका है present indefinite का ठीक है present indefinite का tense है अब मैं आपको इसका answer बता रहा हूँ जो ये question है इसका answer है option number A option number A is the correct answer अब आप बोलोगे sir ये singular subject है ही एक singular subject है और singular subject के साथ present indefinite में किरिया में S or S लगता है लगता है कि नहीं जब भी हम present indefinite का use करते हैं उसमें कोई singular subject होता है तो verb में S और E S नहीं लगते हैं तो आप सोचोगे sir ये तो singular subject है तो इसमें needs को नहीं आया जो इसका option number B है ना वो answer क्यों नहीं है क्योंकि guys ये sentence negative है फिकी नहीं आपको बताने sentence note लग गया तो sentence negative हो गया और negative sentence में किरिया में S और E S नहीं लगते हैं आपको पता होगा जब present indefinite में sentence negative होता है तो verb में S और E S नहीं लगाते इसलिए इसका answer बनेगा need क्या बनेगा need तो आपको needs नहीं लगा क्या आना आप इसको singular subject समझके S और E S वाला option रखके नहीं आना है क्योंकि इसमें already note लग चुका है तो आपको need ही रखना है He need not worry about it उसको इस बारे में चिंता करने की ज़रुवत नहीं है तो I hope guys आपको समझ में आ रहा होगा और एक चीज़ और मैं बता दूँ जो need होता है जो need है ना वो हर एक helping birth का का काम भी करता है जो needable वो एक helping birth का भी काम करती है जैसे अब कुछ नमबर सेकेंड को एनलाइज करते हैं शी ब्लेंग नोट अपोज मी तो अप्शन नमबर ए है डियर्स ठीक है अब आप सोच रहे हों कि सर यह सिंगुलर सब्जेक्ट है इसका मीन समझो शी नोट अपोज मी अब देर का में इसका था हिम्मत तो उसमें हिम्मत नहीं है मेरा ग्रोध करने की इसका मीन से गाइस उसमें हिम्मत नहीं है कि वह मेरा ग्रोध करें अब यह तैंस इन गाइस यह भी प्रिजेंट इंडेपनेट का है इसका टैंज है present indefinite का, तो आपको लगा रहा हूँ, शी सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो शायद इसका देयर सांसर होगा, तो देयर सिस नोट दी आंसर, इसका आंसर देयर से नहीं है, इसका आंसर देयर है, क्यों है, क्यों कि मैंने आपको first question explain किया था, उसमें need था, तो need का need भी रखा था वने He need note रखा था He need not क्यों रखा था क्यों कि उसमें note आ गया था और इसमें भी note आगया कि नहीं तो यह sentence negative हो चुका है तो negative sentence में किर्या के संग is or is नहीं लगाते है चाहे वो singular subject ओ या प्लूरल ठीक है ना तो इसलिए इसका अंसर होगा she dare not she dare not oppose me ओके और dare एक helping verb का काम भी करता है जो dare है ने एक verb भी है और एक helping verb भी है जिसमें ने उपर बताया था आपको जिसमें ने बताया था उपर just अभी जो मैंने explain किया need तो need एक verb भी है एक helping verb भी है तो ये dare इसमें किसका काम कर रहा है एक helping word का तो she dare not oppose me आपको dare रखके नहीं आना है आपको यह आज़त नहीं वाकर negative हो गया तो verb में as or yes नहीं आता चाहे वो singular subject क्यों नहीं हो ओके गाइस बात करते हैं question number 3 के look at देखिए take note देखिए if I if I blank if I if I blank you if I blank you I would not I would not agree to that foolish proposal agree to that foolish proposal उसका means क्या रहता है गाइस यदी मैं आपके इस्तान पर होता यदी मैं आपके इस्तान पर होता तो मैं इस मैं इस बेफ्टूफी वाले मैं इस बेफ्टूफी वाले proposal को स्यूता नहीं करता यदी मैं आपकी जगे होता तो मैं इस से बेफ्टूफी वाले proposal को प्रिस्ताव को प्रिस्ताव से सहमत नहीं होता इसका ये मतलब है तो मैं आपको ये बता दूँ आपको याद अदना है जब भी हम किसी किसी चीज की imagination करते हैं जब भी हम किसी चीज की कलपना करते हैं तो आपको याद अदना है इफ इफ के संग जो helping वर आएगी इफ प्लस subject प्लस वर याद अदना ये structure इफ आएगा फिर subject आएगा फिर वर आएगा जब भी किसी चीज की कलपना करते हैं imagine करेंगे क्योंकि देखो इस sentence में कौन सी feeling आ रही है इस वाकिय में feeling आ रही कलपना की imagination की इसमें क्या बुला जा रहा है यदि मैं आपके जगए होता तो मैं इस बेफ कूफी वाले proposal से सहमत नहीं होता तो हम क्या करें कलपना कर रहे हैं यह reality नहीं कलपना यदि में होता तो नहीं करता खुलते नहीं जैसे यदि में actor होता तो मैं video नहीं बनाता समझानी चीज़ें तो यह कलपना है क्या है imagination तो imagination के संग आपको हमेशा work का यूश करना है जो पेला statement होका उसकी site करि Big W 🎶 retrospect और जो दूसरा statement बनेगा उसकी Wourd आपको याद रहे होता है जब भी किसी चीज़ के हम कलपना करते हैं तो पहले close पहले close में आपको !!" रखना है और दूसरे close में आपको वोड रखना है मतलब पहले close men helping word वर होती है और दूसरे close की helping word वोड होती है यहाँ पेला close था तो यहाँ वर आजागा ठीक है और यहाँ पे क्या वोड ही दूसरे close में वोड ही तो यह आपको यह आपको rule याद रखता है जब भी हम किसी statement या किसी sentence में कल्पना करते हैं इमेजिनेशन करते हैं तो पेले वाले स्टेटमेंट में वर आता है और दूसरे वाले स्टेटमेंट में बुड़ आता है ठीक है तो इफ आई वर आंसर क्या जागा इफ आई वर यू आई वूड नोट अग्री टू डेट फुलेश प्रपोंसर ऑके गाईस आपको समझ में आ रहा होगा तो गाइस बात करते हैं कोशन नमबर फोर गी और मैं आज की वीडियो में आपको क्या एक्स्प्रेंट कर रहा हूं कुछ एप्सेशनल केसे कुछ एडवांस केसे बता रहा हूं टेंस के जो कॉम्पिटिटिव एक्जाम में तो पूछे ही जाते हैं कॉम्पि इफ ही वर अबर्ड दूबल्गु सभी देख खल्पना हो रही है इफ ही वर अबर्ड यदि वर एक पक्षी होता अब आप सोच रहे वह सर यह इसमें ही के संग को बोज आता है जो वैसे अपने नॉर्मली सिंगुलर सब्जिक के संग बोज लगाते हैं कि नहीं और वर तो प इंगाता है अब अगी जाता है और दूसरे क्लोस में आता है वोड अभी जस्त एक्स्रेम किया तो तो आपने सेंट सेंग एक कर्णिशन है इफ वर पर्ड यदी वा पक्षी होता की इंग फ्लाइड और ही डेंग् फ्लाय कुई लेडी लव मत्दाब्ड वह एक घंग जला जाता अपनी लेडी लग के पास फ्लाय करता हुआ यदि वह एक पच्छी होता तो वह अपनी प्रेमिका के पास पोर कर चला जाता इसका सेंस यह तो आपको फर्स स्टेट्मेंट में वर्ड मिल गया तो सेकिन में बुड आता यह जब किसी चीज की करतना करते हैं इमेजिनेशन करते हैं मैंने जस्ट उपर वाला एक्सेंट के ता सेंट पिछ का कोश्चन ने लीचे वाला तो सीदे सीदे क्या आता है बूड ठीक है तो इसका आंसर क्या होगा गाईस बूड इस ही वर अबर्ड फॉलाय तो इस लेडी लव इसंट इस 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 आंसर ऑप बात करेंगे गाईस कोश्चन नंबर फॉर चलो रिपीट हो गया कोई बात नहीं पॉर जो क्वेशन नंबर फॉर है मैंने दो बार लिख दिया बाइशन कोई बात नहीं जितना ज़्यादा आपको मैं बताऊंगा उतना ज़्यादा क्लियर्टी आएगी तम मोर उसे मैं आपको बताऊ की अपको बता दूं आपको लग रहा होगा करेक आंसर मैं आपको बता रहा होगा है और क्या हो ए दोनों बताऊंगा देखो The merit of these books जो विशेष्टा है जो विशेष्टा है इन किताबों की जो विशेष्टा है इन किताबों की well known वह जानी पहचानी है इन किताबों की विशेष्टा जानी पहचानी है मतलब इन किताबों को जो लोग जानते हैं वो अच्छे से जानते हैं ये books बहुत अच्छी हैं तो देखो इसमें हिंदी का सेंस देखना किताबों की विशेषता मतलब विशेषता क्या singular है जो merit होता है न वो singular noun होता है इसमें दो main subject होता है आपको याद अगना है देखें मैं आपको चीज़ लिखके बता दूँग याद अगना जैसे आपको एक subject आए किसी sentence में एक subject आए plus preposition आ जाए क्या जाए preposition subject plus preposition plus subject ठीक है आपको किसी sentence में दो subject दिल जाए जैसे एक subject यह फिर बीच पे प्रपोजिशन आ जाए फिर subject आ जाए तो जो first subject होता है न वो होता है main subject जो first subject होता है वो क्या होता है main subject आपको याद अगना है किसी sentence में आपको दो subject दिल जाए यह दो एक सब्जेक्ट दम मेरेट है एक सब्जेक्ट दम मेरेट और दूसरा सब्जेक्ट क्या दीज दू एक सब्जेक्ट दम मेरेट और बीच में प्रोजिशन है और एक प्रोजिशन है कि ने यह प्रोजिशन आ गई तो मैंने आपको क्या बता है सब्जेक्ट प्लस प्र आपको helping work नहीं रखनी है आपको helping work रखनी है जो proposition के पेले subject है वो main subject है तो क्या होगा the merit the merit is a singular subject the merit is a singular subject है तो option number A option number A is the correct answer the merit of these books is well known समझ्या रहा है गाइस तो इस मैंने concept लिखके बता दिया आप लिख लेना क्या subject plus proportion plus subject तो first subject is the main subject तो पहला subject होता है वो main ठीक है गाइस question number 5 को भी analyze करते है देखने समझते है मैं बताता हूँ आपको देखिए the chairs in the corner the chairs in the corner of this room इसका means करता है गाइस जो कुरसिया है जो कहाँ पे रखिवी है the corner पे गम्रे के कूरसिया क próp Cy aprique को रखिए कैसे रखिये well placed अच्छे से रखिए कूरसिया कम्रे के पे कोने में अच्छे से रखिए हूए तो फिर देखो same concept डेखो अब एक प्रिपोजिशन इन आ गई कोई बात नहीं है अब इसमें तीन सब्जेक्ट है देहो दूब नहीं जो पहला सब्जेक्ट होता है वही main subject होता है लिए आपको क्या बताया था जब कोई एक subject आ जाया फिर position आ जाया फिर subject आ जाया कोई दिख्कत नहीं है आपको जो पहला subject पहला main subject होता है उसी के according आपको helping work रखने है तो आप इसको room मत समयले ना room main subject नहीं है आप इस तो चोड़े रूम है, तो हम इस आंसर लगा किया जाएं, तो इस is not the correct answer, इस नहीं सही आंसर नहीं है, आपको इस नहीं रखना है, रूम को देखके शायद, इस्टुरेंट सोचते हैं, बहुत साइट सोचते हैं, कि सर सब्जेक्ट तो रूम था, सिंगूलर था, तो हम इस ल जाते हैं, कूरसियां जो कौने में रखी गई इस कमरे में, इस रखी गई रह एँ, समझ्हार रहा हा है, तो यह से कॉच्छन में स्टुडेंट इस्टुरेंट कंफ्यूस हो जाते हैं, ठाट के खकेंड को सिंपल होते हैं, अगर आप कॉंसेट केक्लियर नहीं है, तो आप रोंग आंसर लिखके आ सकते हैं अब इनलाइस करेंगे कोशन नमर 6 को गाइस ओके तो गाइस यह कुछ एडवांस डूल है जो मैं आपको बताते भी जा रहा हूं टेंसेस पर बेस्ट यह कोशन आते हैं तो जो सिंटेक्स होता है और एडवांस डूल भी अच्छे साएंगे आएंगे की नहीं आएंगे सब खेल क्या है अंडस्टेंडिंग सब खेले समझने का तो समझ ना आएस कोशन नमर 6 पाइफ किलोड ओफ ड़ाइस पाइफ किलोड ओफ फाइफ कोशन आप बाइइस परचेज यस्टरड़ें अब इसको समझना दो रगा से अब इसमें क्या बुला जा रहा है जो पांच किलो चावल कल खरीदे गए तो मैं आपको यह पता दू जो यह ऐफ किलोड अना काइस एक certain quantity है मलोग निश्जित मात्रा है मैं क्या बोलना हr golden 5 kilo 5 kilo क्या है एक निश्जित मात्रा है तो निश्जित मात्रा singular के लाती है आपको याद अगना है certain quantity आ जाए 5 close 5 close अलग अलग नहीं है न वो 5 close के ऐसे वो 5 kilo four? 5 kilo चावल դो 5 kilo चावल नहीं हें वो संग मैं इसने बोला जाए तोग पांच क्लो चावल खरी देगा है तो कोई पांच क्लो चावल खरी देगा Спांच बोल जैसे सहे lon भय होता है एक वेकि में को आघ नहीं लगा क्या ना वो सिंगुलर सब्जेक्ट ही कहलाता है तो इस में आपको याद रहना है 5 close अब आपको दे धाले में सब्जेट लोग देख रहे और तो इसका आंसर वर नहीं है इसका आंसर है वोस तो मैं ये बोलना चाहरा हूँ ओफ के पहले तो आपको subject देखना है बड़ जो subject है ना मालब पिपोजिशन से पहले subject तो आपने देख लिया देख लिया subject में यह यह 5 लोस अब इसमें वोस क्यों आया मैं बता रहा हूँ क्योंकि एक निश्चित मात्रा है 5 किलो 5 किलो एक निश्चित कॉंटिटी है और निश्चित कॉंटिटी के संक्याता है singular helping word इसलिए इसमें वोस आया गा 5 लोस और राइस वोस परचेस यस्टरड आपको समयना होगा नेक्स कोशन की बात करते सेवन देयर ब्लेंग 10 रुपीज ओंदर टेबल इसका मिंस क्या होता है टेबल पर 10 रुपे है ठीक है अब आपको याद अगना है जो यह निश्चित एमाउंट है यह नभी क्या बताया था जिसे आप मैंने definite आपको जिसे मैं करो ही का से अनुटिदी हो देख है और यह रही बना आपको यह रुपीज देक्के आणि लगा वर शेम्हां तो यह सप्सा इसके अनृप जेख के चा fatty easy है, there is 10 rupees on the table, तो याद अपना है किसी चीज का certain number हो certain amount हो certain distance हो यह सब singular ही consider करते हैं hope आपको समझ में आ रहा होता है next hard times hard times by dickens hard times, hard times by dickens length, worth reading, worth reading तो इसका means क्या आता है आपको पहले ही बता दू, hard times क्या है एक book का नाम है hard times is the name of a book ठीक है, और जो dickens है, वो dickens is a writer, dickens कोने एक writer है अब इसमें क्या बुला जा रहा है जो hard times है जो किसके दवाल ही गई, dickens के दवाल ही गई है worth reading, यह परने योग है worth reading का में इसका था, परने योग है जो dickens के दवारा hard times लिखी गई है परने योग है, तो सीधे-सीधे hard times आपको इस dickens नहीं देखना है dickens is the name of a person, dickens एक व्यक्ति का नाम है अब कोई बच्चे बुलने सरम ने तो S देख लिया इस देख लिया तो बहुचन समझ बेटे हम तो यह कोई subject यह जो dickens है ना यह क्या एक नाम है वेक्ति का जबकि किसकी बात की जा रही है, किताब की तो नाम भी singular ही होता है ठीक है ना, तो आपको याद रखना है इस के संग क्या आएगा, is option number a is the correct answer hard times by dickens is worth reading ठीक है, जैसे मैं एक sentence लिखूँगा जैसे मैं लिखूँगा, मैं यहापी दबड़ को यहापी मैंने लिखा three idiots three idiots ठीक है ना, three idiots लिख गया उसकर blank आगया, movie ठीक है, जैसे मैंने एक example लिख पता हम आपको three idiots, three idiots blank, movie, आप blank मैं पता इसमें क्या आगा, इसमें भी इजी आएगा आप यह मस्तोस ना, three idiots ठीक है, ठीक है, पिक्चर का नाम है इसमें तीन बेफ को, बेफ को बात नहीं हो रही है यह three idiots is the name of movie इसलिए आपको इसमें आने आगा, इसमें भी इज आएगा क्या है रहा, इस, वेसे ही जो hard times है आपको इस बली दिख रहा है, इसमें भी इस दिख रहा है बड़ी एक book का नाम है तो hard times by Dickens is worth reading आपको समझना आगा question number 9 को analyze कर लें, guys it is I, it is I who blank responsible for this it is I, who blank responsible for this मतलब यह मैं हूँ, यह मैं हूँ, जो इसके लिए जिम्मिदाब ही अब देखो, यहाँ पर आपको बता है, it is, जो it is के बाद जो subject आगा है जैसे बोलते हैं, it is Ram, it is Ram, who is my friend तो इसको बोलते है, introductory pronoun यह कौन सा concept है, introductory pronoun का concept है बड़ मैं आपको बता जेता हूँ, देखो, जब भी आपको it देख जाए it और is उसके बाद जो subject होता है, it is के बाद जो subject होगा न, वही main होगा आपको यहाँ रगना है, it is के बाद जब कोई subject आता है न, तो वो main subject होता है तो देखो, इसमें it is I, तो I एक main subject है इसमें जो I है न, guys, यह I main subject है, इसी के according आपको helping verb रगनी है तो I के संग helping verb क्या आती है, एम आती है की नहीं तो mostly student क्या करते है, it is I, who is लगा क्या आते है क्योंकि ज़्यादा तर आपने सुना होगा, who के संग is लगाते है जिसके मैं आपसे पूछूँगा, who is your best friend, जिससे पूछते है न, who is your favorite teacher, who is your favorite politician तो who के संग mostly is लगा है की नहीं, तो यहापे who के संग क्या आ गया, am आ गया क्यों आ गया, क्योंकि इसमें main subject I है, तो I के संग हमेशा क्या आता है, guys, am याता है तो क्या गोला जा रहा है, it is I, who am responsible for this, समझ भाना है, guys, तो यह कुछ concept होते हैं, जो आपको पता होने चाहिए, जिससा आप किसी competition की तयारी कर रहे हो, तो इसी types के question पूछे जाते हैं, अब देखिए, बात करते हैं, question number 10, guys, Mohan along with his friends, Mohan along with his friends blank working in Delhi, बात मोहन अपने दोस्तों के साथ दिल्ली में काम कर रहा है, तो आपको यार रखना है, इसमें में सब्जेक्ट मोहन है, आपको friends नहीं देखना है, यह जस्ट एक्स पर पोजिशन होती है, उसके पहले वाला में सब्जेक्ट होता है, तो मोहन के according कि friends के according, अगरा friends देखकर R करके आ रहे हो, तो R is not the correct answer, R correct answer नहीं है, इसका correct answer is, क्या है is, क्या है is, क्योंकि तो मैं हिंदी बता रहा हूँ, मोहन along with his friend, मोहन के साथ साथ उसके दोस्त, मोहन के साथ साथ उसके दोस्त भी दोस्त दिल्ली में काम कर रहे है, तो में आप इस गलत खेमी में मतरे ना की friends लिखा है, तो भी आप बलेंक पास में तो आ रिया है, तो आप कांसे गलत हो सकता है, तो guys, ये कुछ कोर्षन थे, ये actually 10 कोर्षन थे, 10 ने 11, क्योंकि जो 4, जो कोर्षन नमबर 4 था ना मैंने 2 बार repeat कर दिया था, कोई बात नहीं है, तो आपको main concept समझ आना चाहिए, वीडियो बनने का, मेरा वीडियो बनने का main motto क्या है, आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है, यदि आपको समझ में आए, यदि आपको ये वीडियो समझ में आई, और आप मुझे comment करके बताना, कि आपके answer कितने सही निकले, आपने भी answer दिख में मैंने question समझा उन में से, आपको comment करके बताना है, और वीडियो पसंद आई हो, तो like, share और subscribe कर देना, that's it for today, जय थिन